namaskar doston, मैं हूं गजेंद्र। दोस्तों आज का जो video रहेगा इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि Readymade Kurti की सही तरीके से फिटिंग कैसे की जाती है। दोस्तों जब कभी हम मार्केट से कुर्ती लेके आते हैं तो कई बार क्या बड़े साइज की मिल जाती है, हमारे परफेक्ट फिटिंग की कुर्ती नहीं मिल पाती, फिर बाद में हम क्या करते हैं उसकी घर पे फिटिंग करते हैं। तो आज का जो video रहेगा इसी टॉपिक पर रहेगा। मैं आपको बताऊंगा कि जो बड़े साइज की कुर्ती होती है यानी कि जो Readymade Kurti होती है उसको परफेक्ट तरीके से फिटिंग कैसे करना है और बहुत डिटेल में दोस्तों एक एक चीज़ समझाऊंगा। यदि आप video को पूरा देख लोगे तो आप कुर्ती की फिटिंग करना बहुत सिंपल तरीके से और बहुत ईजी वे में सीख जाओगे, क्योंकि दोस्तों video मैंने बहुत डिटेल में बनाया है। यदि video आपको हमारा पसंद आता है तो आप हमारी video को अभी लाइक कर दीजिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि सिलाई से संबंधित video मैं मेरे चैनल पर बनाकर डालता रहता हूं। आप समय को वेस्ट नहीं करते हुए एक अच्छी कुर्ती की फिटिंग करना सीख लेते हैं।
तो दोस्तों मेरे पास में डबल एक्सल साइज़ की कुर्ती है और इसी कुर्ती को आज मैं फिटिंग करूंगा। मैं आपको एक बात बता देता हूँ, जब कभी आपको Readymade Kurti की फिटिंग करनी है तो सबसे पहले क्या करना है, दोनों बाजू होती हैं ये अलग कर लेनी होती है। मैं आपको बाद में बताऊंगा कि दोनों बाजू अलग करने की मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ। सबसे पहले वो सिंपल होता है, आप इस तरीके से दोनों बाजू को हुदेड़ सकते हो। ये देखें, इसी तरीके से आपको दूसरी बाजू भी अलग करनी है। देखिए दोस्तों मैंने दोनों बाजू अलग कर दी है। अभी मैं आपको बताता हूँ कि मैंने दोनों बाजू अलग क्यों की है, आप ध्यान से समझना। ये देखिए इसकी जो कटिंग है ना आर्महोल की बिल्कुल बराबर कर रखी है, ठीक है। Readymade Kurti में अक्सर कटिंग बराबर होती है और जो हम घर पे सूट बनाते हैं कुर्ती कट करते हैं तो उसमें क्या आगे की तरफ हम पौना इंच का डाउन देते हैं। तो पहली बात तो Readymade Kurti में क्या डाउन नहीं दिया जाता, और दूसरी बात रेडीमेड जो कुर्ती होती है उनके गले छोटे आते हैं, उसके अकॉर्डिंग होता है कि जो तीरा है बहुत बड़ा होता है। मैं आपको इसका तीरे का मेजरमेंट बता देता हूँ कितना है। ये देखें इनका तीरा दोस्तों साढ़े सत्रह इंच है। यदि हाफ इंच इधर से और हाफ इंच इधर से मार्जिन में जाएगा तो टोटल बनेगा ये साढ़े सोलह इंच। ये तीरा बहुत ज़्यादा बड़ा है, तो हम इसकी प्रॉपर फिटिंग करेंगे, यानी कि इसका तीरा भी कट करेंगे और साइडों से फिटिंग भी करेंगे। उसके लिए क्या करना है हमें, ये जो कुर्ती है हमारे पास में इसको साइडों से भी खोल लेना है और ये वाली जो चीज़ है इसको भी अलग कर लेना है। देखिए दोस्तों मैंने बैक और फ्रंट को अलग कर लिया है, ये बैक है ये फ्रंट है। अभी आपको क्या करना है, सबसे पहले फ्रंट वाले हिस्से को इस तरीके से डबल फोल्ड करना है। ये देखें तो देखिए दोस्तों मैंने इसको पूरे को फोल्ड कर दिया है। अभी सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसमें लगाएंगे तीरे का निशान। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि जो Readymade Kurti होती है उनका तीरा बड़ा आता है। अब तीरे की कटिंग हम किस तरीके से करते हैं आप ज़रा ध्यान से समझिएगा मेरी बात को। मैंने आपको पहले भी बताया जब मैंने मेरे सूट की यानी कि जो video मैंने बनाई है सूट कटिंग की, उनके अंदर कि जिन कुर्तियों का बैक का गला डीप होता है यानी कि पाँच इंच से अधिक डीप होता है, छः इंच होता है, सात इंच होता है, आठ इंच होता है, तो उनका जो तीरे का मेजरमेंट है हम रखते हैं बारह इंच, यानी कि बारह का हाफ बनेगा छः इंच, यहाँ से रखते हैं छः इंच। लेकिन जिनका गला छोटा होता है, यानी कि चार इंच है या पाँच इंच है, तीन इंच है, तो जितना भी तीरे का मेजरमेंट होता है तो हमें उतना ही रखना होता है। अभी ये वाली जो कुर्ती है इसका बैक का गला छोटा है तो मैं छोटा ही रखूँगा, गला बड़ा नहीं करूँगा, इसलिए जितना तीरे का मेजरमेंट है मैं उतना ही रखूँगा। यदि आपको बड़े गले की कुर्ती की फिटिंग देखनी है तो आप मुझे कमेंट करोगे तो मैं उसके लिए भी एक प्रॉपर video बना दूंगा। तो सबसे पहले क्या करना है, ये देखें ये गला यहाँ तक बना हुआ है तो आपको एक निशान लगाना इस तरीके से बिल्कुल सीधा। अब इस वाले निशान से आपको तीरे का मेजरमेंट रखना है। अब जो इनका तीरा है दोस्तों वो है चौदह इंच यानी कि फोर्टीन इंच, और फोर्टीन का जो हाफ बनेगा वो बनेगा सेवन इंच। तो आपको क्या करना है, ये वाला जो निशान है यहाँ पे आपको इंच टेप को रखना है और इस तरीके से ये देखें सात इंच पे निशान लगाना है, ठीक है। ये तो तीरे का मेजरमेंट हो गया। और जो आर्मोल है दोस्तों वो हम हाफ इंच एक्स्ट्रा रखेंगे, यानी कि यहाँ से रखेंगे साढ़े सात इंच इस तरीके से। ये देखें ये आर्मोल का निशान हो गया। अब इन दोनों निशानों को मैं बड़ा कर लेता हूँ, इस वाले को इस तरीके से, ये देखें, और इस वाले निशान को मैं नीचे इस तरीके से मिला लेता हूँ, ये देखें। अभी आपको क्या करना है, इंच टेप को सिंपल इस तरीके से रखना है। ये देखें एक निशान आपको लगाना है दोस्तों फोर्टीन इंच पर, कमर का निशान है, एक लगाना आपको ट्वेंटी वन पर यानी कि इक्कीस इंच पर। ये हो गया हिप का मेजरमेंट। अब इन दोनों निशानों को भी बड़े कर लेना है। ये वाले निशान लगाने के बाद क्या करना है, जो हमने आर्मोल का जो निशान लगाया था दोस्तों इसके दो इंच नीचे आपको एक बिल्कुल सीधा निशान और लगाना है। मैं बताऊंगा निशान में बिल्कुल सीधा क्यों लगा रहा हूँ। तो देखें दोस्तों मैंने निशान इसके अंदर लगा लिए हैं। अब ये वाला जो निशान है सबसे नीचे, यहाँ पर तो मैं रखूँगा हिप का मेजरमेंट, और इस वाले निशान पे मैं रखूँगा कमर का मेजरमेंट, और जो मैंने ये वाला निशान लगाया था ना दो इंच नीचे आर्मोल से, यहाँ पे रखूँगा मैं सीने का मेजरमेंट। अब कुछ बिगिनर्स क्या करते हैं दोस्तों, जो ऊपर वाला निशान होता है यहाँ पर सीने का मेजरमेंट रखते हैं। ये तरीका दोस्तों थोड़ा सा गलत हो जाता है, मैं आपको आगे बताऊंगा कि तरीका क्यों गलत हो जाता है। अभी जो इसका मेजरमेंट है दोस्तों, जो सीने का जो मेजरमेंट है वो है छत्तीस इंच यानी कि थर्टी सिक्स, और कमर का जो मेजरमेंट है वो है थर्टी थ्री यानी कि तैंतीस इंच, और जो हिप का मेजरमेंट है वो है थर्टी सेवन यानी कि सैंतीस इंच। अब इस मेजरमेंट में दोस्तों मैं रखूँगा तीन इंच की लूजिंग। अब देखिए इनका छत्तीस इंच सीने का मेजरमेंट है, छत्तीस में मैं तीन प्लस करूँगा तो बनेंगे थर्टी नाइन यानी कि उनतालीस इंच, और उनतालीस का जो चौथा भाग बनेगा दोस्तों वो बनेगा पौने दस। अब सिंपली क्या करना है आपको, यहाँ से पौने दस पर निशान लगाना इस तरीके से, ठीक है। और जो कमर का मेजरमेंट है वो है थर्टी थ्री यानी कि तैंतीस इंच, और उसमें तीन प्लस करूँगा तो बनेगा थर्टी सिक्स यानी कि छत्तीस इंच, और छत्तीस का जो चौथा भाग बनेगा वो बनेगा नाइन इंच यानी कि नौ इंच। तो यहाँ पर मैं नौ इंच पे निशान लगाऊंगा।
इस तरीके से। और जो इनका हिप का मेजरमेंट है वो है थर्टी सेवन यानी कि सैंतीस इंच। उसमें तीन प्लस करूँगा तो बनेगा चालीस इंच, और चालीस का जो चौथा भाग बनेगा दोस्तों वो बनेगा दस इंच। तो यहाँ पर मैं दस इंच पर निशान लगाऊंगा इस तरीके से, ठीक है। अब इन तीनों निशानों को आपस में इस तरीके से मिलाना है। ये वाला जो सीने का निशान है ये आपको कमर के निशान में इस तरीके से मिलाना है, और ये वाला जो निशान है ये आपको हिप के निशान में इस तरीके से मिलाना है। ये देखें, ठीक है। और यहाँ से आपको क्या करना है, इस निशान को इस तरीके से बड़ा करना है, ठीक है। और एक निशान आपको लगाना है डेढ़ इंच की दूरी पर, यहाँ पर इस तरीके से। और आपको इसके अंदर आर्मोल की गोलाई देनी है किस तरीके से, ये देखें। तो निशान मैंने इसके अंदर सारे लगा दिए हैं। अभी जो हमने दो इंच के ऊपर छोड़ा था, आपको क्या करना है, इस निशान से इस तरीके से बिल्कुल सीधा निशान लगाना है, ठीक है। यानी कि हम जो फिटिंग करेंगे ना इसकी, यहाँ तक दो इंच तक तो बिल्कुल सीधी सिलाई लगाएंगे और उसके बाद में लगाएंगे फिटिंग के अकॉर्डिंग। अब मैं आपको बताऊंगी सीधी सिलाई हम क्यों लगाते हैं। इस वाले निशान पे सीने का निशान लगा देते हैं तो होता क्या, यहाँ पे झोल बन जाता है। ये देखिए इसकी शेप इस तरीके से जा रही है ना, तो इस तरीके से शेप जाती है, ठीक है। और मैंने बिल्कुल सीधा निशान लगाया है। आपको बीच में इसके देखो आधा से पौने इंच का कपड़ा नज़र आ रहा होगा, वो कपड़ा इकट्ठा होता है और उससे क्या आर्मोल में झोल बनता है। तो आपको अच्छी फिटिंग का सूट चाहिए तो आपको क्या करना है, निशान दो इंच नीचे लगाना है और वहाँ पर फिटिंग का निशान लगाना है। तो ये तो फिटिंग के निशान हो गए दोस्तों। अभी मैं बताऊँ इसका घेर का निशान कैसे लगाना है। हमने जो इसका हिप रखा है दोस्तों, ल्यूजिंग समेत वो रखा है दस इंच। मैं आपको नाप के दिखा देता हूँ। ये देखें, अभी जो इसका हम घेर रखेंगे दोस्तों वो भी हम रखेंगे दस इंच, ठीक है, क्योंकि स्ट्रेट कुर्ती है ये। तो सिंपली यहाँ से आपको दस इंच पर निशान लगाना है और ये वाला जो निशान है इसको नीचे इस तरीके से मिलाना है, ये देखें। अब दोस्तों हमें करनी है इसकी कटिंग। ये तो फिटिंग का निशान हो गया और इसमें जो एक्स्ट्रा मार्जिन रखेंगे हम एक से डेढ़ इंच का, और यहाँ से एक इंच का रखेंगे क्योंकि एक इंच साइडों से फोल्ड होगा। मैंने कटिंग इसकी पूरे की कर ली है। अभी क्या करना है, बैक वाले पार्ट को भी इसी तरीके से बिछाना है और फ्रंट वाले को इसके ऊपर बिछा के इसकी भी बराबर से कटिंग करनी है। देखिए दोस्तों, मैंने इसको इसके ऊपर इस तरीके से रख दिया है। अब यहाँ से हम इसके बराबर कटिंग कर लेंगे फ्रंट वाले के, ये देखें, और यहाँ से ये वाला जो है इसको इसके बराबर रखेंगे और यहाँ से इसके बराबर कटिंग करेंगे। बैक और फ्रंट के बराबर कटिंग करने के बाद क्या करना है, हमें अब फ्रंट वाला जो पार्ट है इसके अंदर पौना इंच की गोलाई देनी है, जैसा कि मैंने आपको पहले स्टार्टिंग में बताया था, इस तरीके से। ये देखें।
इस तरीके से। तो बैक और फ्रंट की कटिंग तो दोस्तों मैंने कर दी है। अभी साथ के साथ मैं इसमें निशान भी लगा देता हूँ। एक तरफ तो फिटिंग के निशान लगे हुए हैं, अब दूसरी तरफ कैसे लगाने हैं ये देखें, इस तरीके से इसे पकड़ना इस तरीके से और इस तरीके से। अब इन निशानों को ऐसे मिला लेना, ये देखें, इसको इसमें और इसको इसमें और ये बिल्कुल सीधा, और यहाँ से हम वही फोल्ड कर लेंगे इसे जितना मार्जिन हमने एक्स्ट्रा लिया था। तो बैक फ्रंट की कटिंग दोस्तों हो गई है। बैक फ्रंट की कटिंग करने के बाद क्या करना है, ये देखें, बाजू को इस तरीके से एक के ऊपर एक रखनी है, ठीक है, और ये सेंटर है इसका। अब हमें यहाँ से भी इसमें पौन इंच का डाउन देना है, ये देखें इस तरीके से दोस्तों। अब क्या करना है दोस्तों, ये देखें, अब इसकी करेंगे हम स्टिचिंग। स्टिचिंग करना बहुत सिंपल है। ये देखें, बैक वाला जो पार्ट है इसको इस तरीके से रखना है और फ्रंट वाले को इस तरीके से रखना है। ये देखें, सबसे पहले क्या करना है, ये वाला शोल्डर है यहाँ पे इस तरीके से जुड़ जाएगा और ये वाला इस तरीके से। और उसके बाद क्या करना है, इसमें जो फिटिंग हमने निशान लगाए हैं इनके ऊपर इस तरफ सिलाई लगानी, मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। इस तरीके से यहाँ तक सिलाई लगानी है, ऐसे यहाँ पे लगानी है। उसके बाद घेरा फोल्ड करेंगे। ये सारा प्रोसीजर मैं आपको मशीन पे बताता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैंने इसको पूरा कंप्लीट कर लिया है। शोल्डर की सिलाई लगा ली है, साइडों से भी सिलाई लगा ली है और यहाँ से भी फोल्ड कर लिया है। अभी बाजू कैसे लगानी है, बहुत सिंपल है। बाजू को इस तरीके से रखना है, ये देखें इस तरीके से। इस वाली बाजू में इस तरफ डाउन है, ठीक है, पौने इंच का, और इस वाली बाजू में इस तरफ डाउन है, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ, आपको सिंपल क्या करना है, कुर्ती को इस तरीके से रखनी है, ये देखें। अब इसमें देखें ऊपर की तरफ डाउन है ना दोस्तों, तो आपको इस तरफ ये वाली बाजू लगानी है क्योंकि इसमें इस तरफ डाउन है ऊपर, ठीक है, और इसमें इधर डाउन है ऊपर की तरफ, तो आपको ये वाली बाजू इस तरफ लगानी है जो इधर डाउन है, ये देखें, ठीक है। तो बाजू उल्टी सीधी लगाने का कोई मतलब ही नहीं है, आपको ये चीज़ याद रखनी, इधर इसकी कटिंग है, इधर इसकी कटिंग है, इस तरफ इसकी कटिंग और इस तरफ इसकी। अब मैं इसको रखता हूँ साइड में। अब ये वाली बाजू लगाने किस तरीके से, आपको क्या करना है, यहाँ पे कट लगा लें, ठीक है, और इस तरीके से निशान लगाएं, ये देखें यहाँ पे निशान लग गया और जो बाजू की गोलाई उसका निशान लगा ले। बाजू की जो गोलाई है दोस्तों वो है दस इंच, दस का आधा पाँच बन गया, पाँच पे से निशान लगाना है इस तरीके से। इस निशान पे सिलाई लगानी है। जिस तरीके से इधर सिलाई लगाएंगे सेम उस तरीके से दूसरी बाजू में भी सिलाई लगानी है। तो देखिए दोस्तों मैंने पूरी बाजू में सिलाई लगा ली दोनों तरफ। अभी आपको बाजू किस तरीके से लगानी है, इसको ऐसे रखना है और इसको रखना है ऐसे, ठीक है। ये इधर कटिंग हो रही है इसकी, इधर इसकी कटिंग हो रही है, दोनों को इस तरीके से मिलाना है, इसको ऐसे और इसको ऐसे, इन दोनों सिलाइयों को मिलाना है। और जो बाजू नीचे रखनी है, कुर्ती आपको रखनी है ऊपर, और हाफ इंच का मार्जिन देते हुए राउंड में इस तरीके से सिलाई लगानी है, ये देखें। और ये वाला जो मार्जिन है इसे इस तरीके से फोल्ड करना है। तो दोस्तों एक बाजू मैंने इसके अंदर लगा ली है। अब जिस तरीके से मैंने ये वाली बाजू लगाई है सेम उसी तरीके से क्या करना है, इस वाली बाजू को भी इसमें लगाना है। तो देखें दोस्तों मैंने इसे कंप्लीट कर लिया है, बाजू भी लगा ली है। सिर्फ इसके अंदर दो काम बाकी रह गए हैं, पहला प्रेस करना और दूसरा इंटरलॉक करना, उसके बाद ये पहनने लायक हो जाएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ video आपको बहुत पसंद आई होगी। यदि आपको हमारी video पसंद आई है तो आप हमारी video को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि सिलाई से संबंधित video मैं मेरे चैनल पर डालता रहता हूं। अब मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए thank you so much.